दो सो फुली फॉंड़ेट स्कॉलरशिप्स पाकिस्तान भर के लिए बहतरीर एडुकेशन का चांस हमारे लाइफ ऑनलाइन ए लेवल प्रोग्राम के साथ तो घर बैठे मेरी तालीम और हंडड़ परसल्स स्कॉलरशिप्स ये है असल हमारा नारा Bridging Dreams, Impovering Futures आजी अप्लाए करें आजी मुल्क के जो नालो रौशन कर जाएं था तब बिलकुल अखुवत अई होम ब्रिच जिक्वा है हाथ मिलाया आहन नसल्सले के अक्तेवधायो आहे आई ही ओफर कन था बस सो फुली फंड़िड स्कॉलर्शिप फॉर ओनलाइन ए लेवल प्रोग्राम के सो बिलकुल तहां भी जे को आहे नमा फायदों खणी सगो था आहीं पे जे बारन के रौशन मुस्तक्बिल देई सगो था उनने फीचर जे बारे में तहां सोचे सगो था असाम अफ़र कन था काफी सस्ती भी औफर कन था ऐहीं तहां के उनने माईलाई फायदों भी पहुंचन दो तहां जे मारन जे मुस्तक्बिल के पहुंचन दो था तहां थोड़ों रिलैक्स भी फील कन दा हिक्रो बर्डन उन्दवा जाहिरा अरिकल जो जो को असा जो सिस्टम थी वह वाई त्री महंगाई जो दौर आहे तो उन्हें में पैरेंट्स योई चमनना हैं तो सा बार पढ़ाई हूँ या घर हलाई हूँ सो इनजे करें होम प्रेजें अखुवत हिक्रो जबर्दस्त हल कर ढढ़ा है जो तहां रिलाक्स थी पहें जो जौब भी कहो पहें जो घर भी हलाई हो इंग पहें बारन के रोशन मुस्तखबल भी जो तो असल सा गज्य के अधी ते गैस्ट मौजूद आहें उननंसा असा भी ही हम साथ जो को जो पहें जोड़ा है जो अजे टीड़ को सिर्फ अखुषा कर चाहर आख भी जूदैवर्टन स्वार्याह चुट्व ना तो घर जबर्स थी ब्हास कि अधिक्नाथ तो इस एंड्टिंग ब्स्तिन आःगल्र्टन सुथ आ कि तें मौंट हैं सभी हिसल आया है। तहां के बीज आए पिर्टोब अप्रे जिस कती है। है। आया कर दो लुकुल तहां जैके लुड़िया जरू आया हुआए जिसाए प्रोग्राम मेशा मिल करने है। पुची जागोता है। Assalamu alaikum sir, किसे हैं आप? Assalamu alaikum alhamdulillah. Good to see you here और मैं आपको welcome करती हूं अपने show में. Thank you so much. Thank you. आप जरा ये बताईए कि Homebridge और अखुवत, इनका collaboration कैसे हुआ और इनका mission क्या है? मैं आपको सबसे पहले थोड़ा सा Homebridge के बारे में उसका तारुफ कराना चाहता हूं के Homebridge असल में है क्या? तो Homebridge पाकिस्तान का पहला Cambridge certified online A-level program है. जो के पाकिस्तान भर के बच्चों को opportunity देता है कि वो किसी भी जगह से कहीं से भी अपने laptop या अपने mobile के through online A-level कर सकते हैं. चीक है. तो अब उनके कहीं पर school में जाना जरूरी नहीं है. वो अपने घर से बैठके अपनी convenience के हिसाब से भी A-level का इंतखाब कर सकते हैं. और जहां तक अखुद की बात है वो तो किसी तारुफ की मौताज नहीं है. उनका social welfare में बहुत काम है. इस्पेशली उन्होंने पाकिस्तान में अच्छी मयारी तालीम की रिसाई मुम्किन नहीं है लोगों के लिए. तो हमने का कि हम हर जगा पे available हो सकते हैं क्यों नहीं कुछ मजीद और अवाम के लिए करें तो हमने मिल कर ये फैसला किया कि हम 200 fully funded scholarship हमारे लाइव ऑनलाइन एलेबल प्रोग्राम के लिए हम ओफर करेंगे और इसमें अखुवत और होम रिच्वाई बिकन हाउस की तरफ से 100% tuition fees, co-curricular fees, registration, security ये expenses sponsored होंगे. सही, ठीक है, तो इनका basically आगे जाके अगर हम बात करें, in future अगर हम देखें तो इनका आगे का mission क्या है? मैं mission की बात करूँ तो देखें, जिस तरह मैंने पहले भी mention किया कि हर बच्चे को ये हक हासल है कि वो अच्छी तालीम हासल कर सके, चाहे वो किसी गाउं से तालुक रखता है, चाहे वो ऐसी family से तालुक रखता है जो इतनी financially stable नहीं है और गरीब है, उनके पास पैसे नहीं है, वसाइल नहीं है, अच्छी तालीम हासल करने के, तो ये opportunity असल में उन लोगों के लिए है, कि वो बच्चे भी आगे आएं, society को uplift करना इसका एक बहुत बड़ा mission है, equal opportunities provide करना है, इसका mission है, कि हर बच्चे को equal opportunity मिले, उसकी financial background या उसके social background के accordingly उसको तालीम करने का मौका न दिया जाए, तो इस चीज़ को ये हमारे missions है, और जाहर है चुके जब आप A-Level का इंतिखाब करते हैं, A-Level पाकिस्ट, पूरी दुनिया में माना जाता है, Cambridge certified भी है, of course, और international universities भी उसको recognize करती है, तो इसको point of view में, अगर इसके point of view में आप देखे हैं, तो ये एक बहुत अच्छा program है, जिसके बाद international doorways खुल जाते हैं, बच्चों के लिए, अगर वो किसी अधियाती अलाके से भी तालुक रखता है, और तालीम हासल करने में interested है, talented है, तो वो अगर international university में किसी में चला जाएगा तो उसकी जिन्दगी बदल जाएगा, बदल जाएगा, और are they offering for in future, जहां पर jobs वगएरा का कोई सलसला हो, अच्छा हम लोग jobs वगएरा या university education उससे प्रोवाइड नहीं करते हैं, ए लेवल, intermediate level की education है, जो metric या O level के बाद 2 साल का program होता है, इसके बाद वो जाहर है, universities में दाखला लेते हैं, और अपनी further करते हैं education, तो हमारे पास counseling team available जरूर है, जो बच्चों को पूरा counsel करती है, उनके interests के हिसाब से, उनके career goals के हिसाब से, क्या करना चाते हैं, उनका क्या skill set है, वो अपनी जिंदगी में क्या achieve करना चाते हैं, case by case, उनके accordingly, हम लोग उनको counsel करते हैं, और उनको brief करते हैं, क्या क्या करना चाहिए, और further universities में admissions में भी उनकी help करते हैं, सही, और eligibility criteria क्या है apply करने के लिए scholarship है, दो points पे मुबनी है, हमारे eligibility criteria, एक तो family income पे dependent है ये चीज़, के जो बच्चे interested हैं और ये level करना चाहते हैं हमारे through, तो उनकी family की या उनके वालदान की income दो लाक रुपे महाना से कम होनी चाहिए, या दूसरा academic achievement या merit basis पे हम scholarship देंगे, जिसमें बच्चों के पास, अगर उन्होंने metric किया है, तो 80% से जादा marks हो, या फिर अगर उन्होंने O level किया है, तो उनके 4 ACE से जादा हो, but merit basis पे हम थोड़े flexible हैं, क्योंकि हम चाहते हैं कि जादा से जादा deserving, बच्चों तक ये मौका पहुंचे और वो opportunity उनको मिले, तो हम उसको उस पे थोड़े flexible है, उसमें हम लचक भी है, हमारे पर हम देख सकते हैं कि उसमें कौन से SSI बहसी इतलोग है, होम ब्रिज रखुवत को ऐसा क्या feel हुआ कि आपस मैंनोंने collaboration किया, need क्या थी basically, अच्छा होम ब्रिज का एक बहुत, अगर होम ब्रिज आपको पता है कि बिकन हाउस का एक बहुत वसी तजर्बा है, education में, एक legacy है, पाकिस्तान का one of the oldest education institute है, तो हमारे पास faculty के point of view से, education के point of view से कोई कमी नहीं है, हम लोग हमारे पास वो सारा mindset है, वो skill set है, जो अच्छी education देने के लिए जरूरी होता है, अखुवत on the other hand, उनका एक बहुत तजर्बा है, वसी तजर्बा है, social welfare के लिए उन्होंने बहुत काम किया है, education में उनके बहुत से projects हैं, ऐसे जो उन्होंने किये हैं, तो जाहर है हम लोग बचे हमारे platform के through educate करेंगे, और अखुवत हमें उसमें help करेगा, अपने financially उसमें help करेगा, जाहर है, और ज तो पूरे पाकिस्तान में ऐसे काफी सारी families को भी जानते हैं, जो deserving हैं और जो करना चाहते हैं, इससे फायदा उठा सकते हैं, तो हमें उनके through यह help जरूर मिलेगी कि वो हमें इस project को successful करने में, यह जो हमारी campaign है, जो collaboration है, इसको successfully अंजाम तक पहुंचाने के लिए हमें यह है कि यह message लोगों तक किस तरह हम पहुंचाया जाए, अगर एक बच्चा देहाद में बैठा है, तो हम अपना message कैसे उसको पहुंचाएं, यह कोई गरीब बच्चा है, आजकल के दौर में आपको पते technology advancement कितनी हो चुकी है, और हर बच्चे के पास, और हर वालदायन के Android mobile available है, और social media भी वो यूज करते हैं, तो हम different tools यूज कर रहे हैं, message फिलाने के लिए, उसमें एक तो हम लोग social media, digital marketing के यूज कर रहे हैं, अपनी messages के लिए, फिर TV को यूज कर रहे हैं, and then Akhuat is also helping us out in this, Akhuat, चुके बहुत बड़ा network है, तो उनकी अपनी ऐसी internally campaigns होती हैं, जि लोगों तक वो message पहुंच जाता है, जहां पर mobiles नहीं हैं, जहां पर अब तो खेर हर किसी के पास है, but कुछ-कुछ ऐसे areas हैं, जहां पर internet की सहूलियात मौजूद नहीं हैं, तो क्या अकुट वहां पर खुद विजिट कर रहे हैं, इस चीज को awareness देने के लिए, जैसे बच हैं, पैरेंट्स हैं, आज कल तो हर कोई पढ़ना चाह रहा है, उस हिसाब से कोई awareness program, अच्छा मैं तोड़ा सा बताता चलूँ आपको, कि यह online A-Level program है, इसके लिए internet की availability होना बहुत जरूरी है, internet आपका तकरीबन काफी जगा पे, पाकिस्तान के 60-70% अलाके में, है, availability नहीं है, वो शायद उस तरह से इस opportunity को avail ना कर सकें, क्योंकि फिर उनको दूसरे इलाकों में आना पड़ेगा और उसके लिए उनको expenses required होंगे, जो के वो already afford नहीं करते, तो यह उन बच्चों के लिए है, जहां पे internet की रिसाई मुम्किन है, और मगर वो deserving है, उनके पास वस तो अब आपसे जो मैं next सवाल ये करूंगी, कि जैसे आपने campaign स्टार्ट कर दी, आपने advertisements चला दी अपनी, और आपने marketing point of view से आपने screens पर भी सब कुछ दे दिया, अब processing की तरफ अगर आएं, तो आपको approach करना चाहें, एक तो net के तो आपको approach कर सकते हैं, इसके इलावा आकर कहीं से ले सकें, इस तरह का भी कोई scene है, अचा आपके लिए, इसके लिए online submissions है, online के इलावा, online के इलावा हमारा office है, Guru Mangat Road पर, लेकिन उसके लिए उनको पहले राप्ता करके appointment लेनी पड़ेगी, फिर वो आ सकेंगे, उसके इलावा उनको घर बैठे वो register कर सकते हैं, हमारे पास, हमारी team available है, वो customer representative उनको calls करके, उनकी application को आगे further process करवाएंगे, तो इसके लिए वो हमारी website www.homebridge.pk slash scholarship पे जा सकते हैं, वहाँ पर उनको form fill करना पड़ेगा, उसमें उनको कुछ documents submit कराने पड़ेंगे, उसके बाद वो application इस तरह ही हमें मौसूल होगी, तो हम उ से call जाएगी, उनको अखुद की तरफ से investigation होगी proper, और उस investigation के बाद अगर वो deserving है, तो उनको मौका दिया जाएगा, first come, first serve basis पे, तो जितना जल्दी apply करेंगे, उतने अच्छे chances हैं कि scholarship वो avail कर सकते हैं, तो कि limited number है, 200 का number है, नमबर तो बहुत बड़ा है, लेकिन hopefully कि सब जल registration होगी, हमारे पास तकरीबन अभी हमारी registration in process है, मैं आपको एक particular number तो share नहीं कर सकता, लेकिन ये है कि तकरीबन 50% के करीब हमारे पास बचों की applications आई है, जिनकी processing अभी चल रही है, जाहरे उसमें से कुछ eligible होंगे, कुछ eligible नहीं होंगे, तो एक final number मैं आपके साथ share नहीं कर सकता है, लेकिन ये है कि लोग काफी शौक से इसको apply कर रहे हैं और इसका पर पूरू फाइदा उठाना चाहते हैं, चले ये बहुत अच्छी बात है, तहां भी जल्दी सा online registration कराया हो, जैकर नहीं तहां पे बारन जो रोशन मस्तक्विल लिसन चाहे हो था, नहीं तहां वा जो पाकिस्तान के सवार्ण जो हिर मौकुआ है, पे जो बार जो रोशन मस्तक्विल के सवार्ण जो मौकुआ है, तहां भी registration कराया सगो तहां online तहां जो बार easily eligible थी सगे थो, अच्छा आपको क्या लगता है कि परहाई कितनी important है एक बच्चे के लिए, parent के लिए, हमारे जो मौशरे को थोड़ा सा हम अगर बात करें इसको आगे बढ़ाने के लिए, तालीम सिर्फ किताबी पढ़ा ही नहीं है, तालीम एक अच्छा इंसान बनने के लिए बहुत जरूरी है, इसको हम personal development कहते हैं, तो जितने भी आप लोग देखेंगे, वो सिर्फ किताबे पढ़के आगे नहीं गए, उन्होंने अपने उपर काम किया, अपने स्किल्स पे काम किया, जाहरे तालीम की मदद सही किया, तो तालीम एक बहुत बड़ा करदार अदा करती है, किसी भी इनसान के बड़ा इनसान बनने में, तो personal development के लिए तालीम बहुत जरूरी है, और उसके रहो होगे, नेक्स्ट सवाल में आपसे ब्रेक के बात पूछती हो, जी विवर्ज, वक्त आहे ब्रेक जो, कारेन अबन जो, असान जल्दी वापस दाज़ू और रंगन बरी शाम, ये रंग बरंगी शाम सब्सक्राइब करेंगे, तो आप ये बताईए के आप एडवाईज क्या देंगे पारेंट्स को अच्छा, मैं एक तो सबसे पहले एडवाईज ये है कि तालीम एक अच्छा इनसान बनने के लिए बहुत जरूरी है अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे आगे जाएं तो उनके लिए तालीम बहुत जरूरी है तालीम सिरफ आपको नालेज नहीं देता बलके आपको घ्रूम भी करता है आपको एक क्सपोयर भी देता है आपको दुनिया के बारे में सिखाता है या क्या है वो जिए पर आप वो एक्सपीरि kilometres करते हैं वो इसके तरू बच्चे को इतना इक्विप कर देते हैं कि उसके लिए आगे की मन्जिलें जो हैं, वो बहुत असान होती है असान इस सेंस में होती है कि वो इसी ली रिकवर वहां से कर लेता है अपने अईश्पिरियंस के तरू और उसमें वो skill set पैदा हो जाता है कि उसके लिए उन मुश्किलात का सामना करना असान हो जाता है कदरे अगर आप किसी दूसरे program की बात करें तो मैं ये पेगाम देना चाहूँगा parents को इस campaign और इस scholarship opportunity के हवाले से कि हम first come first basis पे offer कर रहे हैं और इसमें 200 का number है जो के बहुत जादा नहीं है हमारे पास already application बहुत जादा आ रही है तो आप जितना जल्दी हो सकते हैं इसके लिए apply करें क्योंकि जितना जल्दी आप करेंगे apply उतना आपको फाइदा होगा सही एक बात और यह आपसे जरूर करना चाहूंगी कि सिंपल मैट्रिक और ए लेवल में जमीन आसमान का फरक है लेकिन ज्यादा तर parents prefer करते हैं कि go for the simple metric और अगर कोई बच्चा O level या A level करना चाहे तो उनको कहते हैं कि नहीं क्यों इतने साल बरबाद करने सिंपल एक साल में यह हो जाएगा कर लो रीजन क्या है कुछ मिस्कंसेप्शन है कुछ अवेइनेस का थोड़ा सा मैं समझता हूं के इशू है मैट्रिक के बाद भी A level किया जा सकता है मैट्रिक या मैट्रिक O level का alternative है आप मैट्रिक करके भी अगर आपने मैट्रिक किया है तो आप A level कर सकते हैं तो पैरेंट्स को एकसेप्ट नहीं है ना बोलेंगे कि अब यह तुमने इंटर करना है तो तुम फिर यह कर रहे हैं कि एक मिस्कंसेप्शन है उन्होंने वह एक्सपीरियंस उस्तरां से नहीं कि जहां तक मैं बात करूं जो education system है O level और A level यह थोड़ा concept की basis पे आपको सिखाते हैं या आपको सिर्फ याद करना नहीं सिखाते हैं बलके आपको सोचना सिखाते हैं कि आपने किस तरह से सोचने हैं और किस तरह से आपने tackle करना है तो यह जो एक approach है यह बहुत जरूरी है जा challenges आते हैं तो अगर इस challenge से डर जाएंगे कि A level थोड़ा सा इंटर से थोड़ा सा मुक्तलिफ है या मुश्किल है तो शायद मैं समझता हूं कि ऐसा नहीं है जाहरा थोड़ा सा mindset का difference होना जरूरी है इससे लेकिन बच्चों में skills ऐसे जरूर पैदा होते हैं कि जिससे वह बह अचा अब parents का असल challenge यह होता है parents कहते हैं कि जी हम बच्चे को online ही क्यों करवाएं सरफ वो school जाए उसकी एक proper routine हो वो सुबा उठे वो टाइम पे सोए स्कूल जाए उसके physical activity हो तो इस चीज़ को मदे नजर रखते हुए हमारा one of its kind program है जो कि पाकिस्तान में और अभी फिल हाल कोई offer नहीं कर रहा चूंकि हमारा बेकन हाउस का बहुत बड़ा network है तो हम यह opportunity बच्चों को देते हैं कि वो online क साथ साथ on campus activities भी कर सकते हैं इसमें बच्चों का education सारी online होगी बट उनकी physical activities या को curriculars है वो उनको हर बच्चे को उसके करीबी बिकन हाउस का campus sign कर दिया जाता है आपको मालूम है कि बिकन हाउस पूरे पाकिस्तान में पहला हुआ है तो बच्चों के करीबी campus उनका sign कर दिया curricular की activities हैं जो वो करना चाता है तो वो अपने करीबी campus में जाके उनको भी कर सकता है तो हम online A-level program offer कर रहे हैं with on campus activities इसके इसके इलावा अगर मैं बात करूं तो technology advancement के point of view से हम education जिस तरह प्रवाइड करते हैं जिस platform के थूरूस को हम learning management system कहते हैं जो के LMS है हमारे पास जो दु LMS use करते हैं जिसमें एक virtual classroom बच्चे के पास available है वो अपने different दोस्तों के साथ दोस्त भी बना सकता है वो teachers के साथ अपने colleagues के साथ interact भी कर सकता है फिर वो discuss भी कर सकता है कुछ points तो एक बहुत वसी platform है जिस पे वो जाके उनको हम पढ़ाई देते हैं पढ़ाई करवाते हैं इ तो बच्चे ना कि सिर्फ live पढ़े होंगे लेवल बलके वो pre-recorded classes को भी रुजू कर सकते हैं इन case अगर उनसे को लेक्चर मिस हो गया है या वो दुबारा repeat करना चाहते हैं उस concept को तो वो videos को बार-बार देखके उसको follow कर सकते हैं एक class मिस होने से बच्चे की उसके जो concept प से बहुत different है बाकी प्रोग्राम जादा तर on campus है और on campus में आपको पता है के फी structure बहुत जादा है उनका बच्चे वो afford नहीं करते तकरीपन सतर से सतर हजार रुपे महाना की piece है हम सिर्फ 14,000 रुपे महाना में यह offer कर रहें और जो बच्चे वो भी नहीं दे पाएंगे या दो दे सकते या इतने वसायल नहीं तो हमने उनके लिए scholarship program offer किया इसके इलावा और कौन सी scholarships है आप जो offer कर रहें अच्छा तो यह तो एक जाहर 100% fully funded scholarship है इसके इलावा भी हम scholarships offer करते हैं लेकिन वो results की basis पे होता है जिस तरह जिस तरह जाहरा आपकी percentage आपकी बेतर होती जाती है उस तरह उस तरह हम आपको discount offer करते जाते हैं लेकिन percentage का criteria क्या है कितनी होनी चाहिए वो हमारी website पे सारी information मौजूद है हमारी website www.homebridge.pk पे जाके उस सारी details वहां से follow कर सकते हैं में वहां पर उनको scholarship criteria भी पता चल जाएगा कि दूसरी scholarships क्या offer हो रही है फिर उसके इलावा उ मतलब 200 scholarship जो आप कर रहे हैं तो इसका criteria of percentage क्या है इसमें कितनी percentage आप बच्चे की मतलब होनी चाहिए इसमें आपको जिसरा पहले बताया के दो points पे based है एक तो income family income के वो बच्चे उनके जो करना चाहते हैं उनके वालदायन की income महाना दो लाग रुपे से कम होनी चाहिए और दूसरा merit basis पे जिस पे उनके पास metric में 80% से जाएद और A level में 4A से जाएद marks हों तो हम उनको scholarship offer कर सकते हैं माशाला ये तो बहुत अच्छी बात हैं लेकिन आजकल बहुत कम बच्चे हैं जो मेरा खाल है 80 से उपर percentage ला रहे होंगे देखें इसमें हम थोड़े से flexible भी हैं ऐ इसा नहीं है कि 80% होंगे तो ही मिलेगा लेकिन आपको पता है चुके हमारे भी resources हैं हमने अखुष के साथ इसमें collaborate किया और हम मिलके इसको sponsor कर रहे हैं तो हमने भी ये make sure करना है कि वो बच्चे जो deserving भी हैं और जो इस program को कर भी सकेंगे वो बच्चे इसमें आएं कि दोसों का number है अगर 200 बच्चे जगा ले रहे हैं तो कोई और 200 बच्चों की जगा भी ले रहे हैं तो ऐसे ना हो के वो बच्चे हम उनको ले लें और वो अपना a level complete ना कर सकें जो भी वजा है या उनका interest इस तरह से ना हो तो फिर दूसरे जो बच्चे हैं उनको उनकी जगा जो है अग्या यजञे पर जाया हो जाती हैं आपको कितना अर्च सो हुआ इस फिल्ड में मुझे तक्रीबान आच साल हो गए इस फिल्ड में मैंने different industries के लिए काम किया है फिर मैंने के लिए fashion retail में काम किया है पिर मैंने एड़ुटाइजिंग में काम किया है और अब मैं education industry में का डिफरिंस तो जमीन आसमान का है, वो एक अलग फील्ड है, खैर बात तो वही सारी मार्केटिंग की आ जाती है, मार्केटिंग मेरा ख्याल है कि अगर आपको प्रोड़क्ट बेचना आ जाए, तो आप कहीं की मार्केटिंग कर सकते हैं, लेकिन फैशन फील्ड अलग है, और बिल्उक्ली टोटली डिफरिंट है, तो आपको इनके साथ काम किरते वे तकरीबर्श को झाना चाहिए, बिल्कुल अप्राइजद दिफीरिंट तो बिल्कुल इंदस्त्रीज बिल्कुल बहुत डिफरिंग odd this लोग है, अर जो आपकी एजुकेशन वील्दिफूरिंग है लेकिन आपका skill set जो है वो तो same ही रहता है, आपके marketing के concepts और आपके branding के concepts वो same रहते हैं, difference है product का, जिसकी आप marketing या branding कर रहे हैं, तो जाहरा product की knowledge आपको लेनी पड़ती है, और मैं समझता हूँ कि मेरा जो passion है वो सीखना है, इंसान किसी भी stage पे सीखना बन नहीं करता, तो मैं अपनी जिन्दगी में सीखना चाहता हूँ, different industries को explore करना चाहता हूँ, जिसकी वज़ा से ही मैंने industries shift ही और alhamdulillah, अभी तक मैं इसमें कामया भी हूँ. माशाला, माशाला, बहुत अच्छी बात है, तो मतलब इसका मतलब के you are enjoying और आपका experience बहुत अच्छा रहा है, तो ये आपको switch करने में आपने सोचा था कि मैं एक अलग field में जा रहा हूँ, अब तो थोड़ा सा switch करने में होता है issue, या आपने बस फॉरन-फॉरन switch किया था डिपेंड करता है कि आपके फास opportunity कैसी available है, तो I would say के Bickenhouse is a renowned name और आपको पता है के Bickenhouse पूरे पाकिस्तान में नेटवर्क, it's a big big group, तो obviously एक Bickenhouse का part होना एक आपके लिए बहुत अच्छा है, आपके career के लिए बहुत अच्छा है, पिर आप जब अच्छे लोगों से काम कर और आप progress करते हो अपने career में, तो ये एक बहुत बड़ा reason ना जिसके वैसे मैं Bickenhouse में आपने खुद भी O Levels किया है, हाँ जी मैंने खुद भी O Levels किया है, इसी वजह से आपको ज्यादा अच्छी लोगी होगी ये field, चले जबदस, तो आप parents को और बच्छों को क्या message देन है, तो उसके लिए तालीम होनी बहुत जरूरी है, और साथ-साथ में बच्चों को skills पे काम कराना भी बहुत जरूरी है, सिरफ किताबी तालीम तक उनको मेहदूद रखेंगे, तो शायद उनके लिए इतनी असानिया ना हो, उनको साथ-साथ skills भी आप सिखाएंगे, कि एटिकेट्स कैसे सीखने हैं, प्रोफेशनली ऐसे कुछ skills हैं जो दुनिया में बहुत popular हैं, जिस साहसे web development है, software engineering है, ये वो skills हैं जो बच्चे कभी भी सीखना शुरू कर सकते हैं, आपके पास online बहुत ऐसे platforms available हैं, तो बच्चों को साथ-साथ skills पे भी जरूर काम करवाएं, कि by the time वो graduate हों और वो market में जाएं तो उनके पास education, academic knowledge भी हो, उनके पास professional experience भी हो, क्योंकि यूजिली जब बच्चे graduate होते हैं, तो यहां पर उनको इस तरह से council नहीं किया जाता, उनको बताया नहीं जाता कि आगे क्या होगा, तो आगे का सफर बहुत मुश्किल हो जाता है तो इस चीज़ को देखते हुए उनको अपने बच्चों के skills पर भी काम जरूर करवाना चाहिए, और साथ में तालीम जो education, basic education है, उसको कभी भी compromise नहीं करना चाहिए, बहुत जरूरी है, thank you so much सुहेव, आज आप आए, यहां पर आपसे गप्शप की, बहुत अच्छा लग बात्चीत करेंगे, जी विवर्ज अजी जे को आए, असान जी थोड़ो short program आए, छोत है, असान जी भी recording भी आए, असान के लियो कम भी करणो आए, इनने जे करे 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 करे, जे को आए, शॉर्ट टम जलाए भी असान इना आए, इंचाला जिन्दगी रही तो तना सब भी हरम लाकात कंदा सी, तेसे दाई पहंचे, पहने प्यारें जो ख्याल रख जो, अलाहाफिस